स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों आपका आपकी हिंदी की कक्षा में। आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक तरंग कक्षा एक ब्रेन रूट सीरीज के पाठ पाँच का अध्ययन करेंगे और हमारे पाठ का नाम है मिठाई। मिठाई का नाम सुनकर सबके मुंह में पानी आ गया। चित्र पर आधारित गतिविधि। उपयुक्त मिठाइयों में से आपको कौन सी मिठाई पसंद है लिखो। तो यहाँ पर देखिए क्या है, मिठाई के चित्र बने हुए हैं। आपको इनमें से बताना है कि आपको कौन सी मिठाई पसंद है और दिए हुए स्थान पर आपको उनके नाम लिखने हैं। पाठ प्रवेश। इस पाठ में एक घोड़ा मिठाई खाने की इच्छा से अपने दोस्तों से सुझाव मांगता है। सभी के सुझावों को नकारते हुए घोड़ा सभी के साथ हलवाई की दुकान पर जाने का निर्णय लेता है। इस कहानी में क्या है, एक घोड़ा है और उसका मन क्या कर रहा है, मीठी मीठी मिठाई खाने का। वो मिठाई खाने के लिए क्या करता है, अपने दोस्तों से अपनी इच्छा जताता है और सुझाव मांगता है कि मैं कौन सी मिठाई खाऊं। उसके सारे दोस्त उसको सुझाव देते हैं, लेकिन उसे किसी का भी सुझाव पसंद नहीं आता। तो वो क्या करता है, अपने सभी दोस्तों को लेकर कहाँ जाने की सोचता है, हलवाई की दुकान पर। आइए शुरू करते हैं। एक दिन घोड़े का मन मिठाई खाने का हुआ। भाई जब आपका भी मन करता है तो आप भी तो मिठाई खाते हो, इसीलिए बेचारे घोड़े का भी मन क्या कर गया, मिठाई खाने का। घोड़े ने अपने मित्रों से कुछ मीठा खाने को मांगा। घोड़े के मित्र हैं हाथी, भालू, बिल्ली, खरगोश और चींटी। वो उनसे क्या मांगता है, खाने के लिए मिठाई मांगता है। तो भालू क्या कहता है, शहद खा लो। घोड़े ने मना कर दिया। भालू को शहद पसंद है तो वो घोड़े से कहता है कि तुम भी शहद खा लो, तो घोड़ा तो मना कर देता है। फिर क्या होता है, खरगोश ने कहा, फिर खरगोश कहता है गाजर खा लो। घोड़े ने मना कर दिया। भाई खरगोश को गाजर पसंद है तो उसने घोड़े से कहा कि आप गाजर खा लो, लेकिन घोड़े जी ने तो गाजर भी मना कर दी। चींटी ने कहा गुड़ खा लो, क्योंकि चींटी को क्या पसंद है, गुड़। तो घोड़े जी ने गुड़ को भी मना कर दिया, शहद भी मना करा, गाजर भी और गुड़ भी।
हाथी ने कहा, गन्ना खा लो। हाथी कहता है घोड़े से कि गन्ना खा लो, तो घोड़े जी उसे भी मना कर देते हैं। अंत में फिर वो कहाँ जाता है? गिलहरी के पास। गिलहरी ने क्या कहा? आम खा लो। आम भी तो मीठा होता है ना बच्चों, कितना मीठ रसीला और मीठा होता है। घोड़े ने आम भी मना कर दिया। देखो कितनी सारी चीजें पूछी, सब मना कर दिया। बिल्ली बोली, हलवाई की दुकान पर चलो। घोड़े को यह बात पसंद आ गई। बिल्ली मौसी कहती हैं, तुम एक काम करो कि हलवाई की दुकान पर चलो। ये बात घोड़े को पसंद आ जाती है। वह सब साथ-साथ मिठाई खाने के लिए चल पड़े। देखो हाथी, गिलहरी, भालू, खरगोश, चींटी और घोड़ा एक साथ कहाँ पहुँच गए? हलवाई की दुकान पर। क्योंकि हलवाई की दुकान पर क्या मिलती है? मिठाई मिलती है। तो चलिए अब शब्दार्थ करते हैं। मिठाई, मिठाई का अर्थ क्या होता है? मीठा खाद्य पदार्थ, मतलब खाने की कोई चीज जो मीठी होती है। मित्र, दोस्त, गुड़ गन्ने से प्राप्त मीठा खाद्य पदार्थ। हलवाई मिठाई बनाने वाला, दुकान व्यापार करने का स्थान। तो चलिए अब समय है कुछ अभ्यास करने का। प्रश्न एक, बताओ क्या पढ़ा? मिठाई खाने का मन किसका हुआ? मिठाई खाने का मन घोड़े का हुआ। घोड़े ने मिठाई खाने के लिए सबसे पहले किससे सुझाव मांगा? तो उसने सबसे पहले भालू से सुझाव मांगा। पाठ में आए किन्हीं पांच जानवरों के नाम बताओ। पाठ में कौन-कौन आया था? भालू, हाथी, खरगोश, बिल्ली और चींटी। प्रश्न दो, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। घोड़े ने अपने मित्रों से क्या खाने को मांगा? खट्टा, मीठा, रोटी या फल? घोड़े ने मीठा मांगा। खरगोश ने घोड़े को क्या खाने को कहा? खरगोश ने गाजर खाने को कहा, क्योंकि खरगोश को गाजर बहुत पसंद है। गिलहरी ने घोड़े को क्या खाने को कहा? गिलहरी ने उसे कहा था, आम खा लो, मीठा मीठा आम। प्रश्न तीन, किसने कहा? अब कुछ वाक्य लिखे हैं, आपको बताना है यह वाक्य किसने कहे। शहद खा लो, यह किसने कहा था? भालू ने। भालू ने कहा था घोड़े से शहद खा लो। गुड़ खा लो, यह बात किसने बोली थी? चींटी ने।
आम खा लो। आम खा लो किसने बोला था? गिलहरी ने। गाजर खा लो, लाल लाल गाजर खा लो किसने कहा था? खरगोश ने। खरगोश ने। प्रश्न चार, मिलान करो। तो यहाँ पर कुछ जानवरों के नाम हैं और इधर वो वस्तुएं लिखी हैं जो उन्हें पसंद है। गिलहरी, गिलहरी को क्या पसंद था? गिलहरी को आम पसंद था। खरगोश, खरगोश को क्या पसंद थी? गाजर। हाथी को गन्ना। भालू को मीठा मीठा शहद और चींटी को गुड़ पसंद था। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। तो मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न पाँच आप स्वयं करेंगे। एक बार पुनः अपने पाठ का अभ्यास कीजिए और दिए हुए प्रश्नों के उत्तर आप स्वयं लिखेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, कैसी लगी आपको यह कहानी? आशा करती हूँ आपको अपना यह पाठ पढ़कर बहुत आनंद आया होगा। हम पुनः फिर मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए आभार।